Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं Yawan Dhakal. आज मैं आप लोगों को एक जेन्युइन सा typing work के बारे में बताऊंगा। अब यहां पे आपको क्या करना होगा, सबसे पहले उस चीज को समझिएगा। यहां पे आपको किसी भी लैंग्वेज से दूसरे लैंग्वेज में आपको ट्रांसलेट करना होगा। अगर इन इंग्लिश से हिंदी करना चाहते हैं, इंग्लिश टू स्पेनिश करना चाहते हैं, इंग्लिश टू कोई भी लैंग्वेज में आप अगर ट्रांसलेट करना जानते हैं तो आपके लिए ये वर्क बेस्ट रहेगा। तो मैं इंग्लिश टू हिंदी ट्रांसलेट करना चाहूंगा तो आपको इस तरह का वर्क मिलेगा। देखिए, इंग्लिश में एक क्वेश्चन दिया गया है, एक चीज लिखा हुआ है ऊपर, नीचे आप लोगों को पांच ऑप्शन दे दिए गए हैं। इन ऑप्शन में से आपको सेलेक्ट करना होगा कि कौन सा सही है इसका ट्रांसलेशन। तो ध्यान से पढ़कर आपको इस ट्रांसलेशन का आंसर देना होगा। ये इंग्लिश में लिखा गया है और हिंदी में ट्रांसलेट करके आपके सामने रख दिया गया है। आपको बस इसको ट्रांसलेट करने के लिए खाली सेलेक्ट करना होगा। यहां पे आप लोगों को सेलेक्ट करना होगा, लेकिन कभी-कभी आप लोगों को ट्रांसलेट ही करना पड़ेगा, टाइप ही करना पड़ेगा आप लोगों को कि क्या बोल रहा है इंग्लिश में, तो उसको हिंदी में आपको ट्रांसलेट ही करना होगा। कितना मिलेगा ये सारी जानकारी मैं आप लोगों को बताऊंगा। कोई भी लैंग्वेज में कर सकते हैं, किसी भी लैंग्वेज में आप कर सकते हैं। तो आइए एक एक स्टेप मैं आप लोगों को बताऊंगा। ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा, बिना स्किप किए हुए देखिएगा। सिंपल सा वर्क है, typing work, ट्रांसलेशन का वर्क है। ट्रांसलेट कर देना है, आपका पैसा अर्न हो जाएगा। तो आइए बताते हैं एक एक स्टेप इस वेबसाइट के बारे में। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को लिंक मिलेगा। जैसे आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे आप इस तरह के इंटरफेस पे पहुंचेंगे। देखिए इस तरह का इंटरफेस है। आप यहां नीचे आएंगे, स्क्रॉल करते हुए नीचे चले आएंगे, स्क्रॉल करते हुए नीचे आएंगे। सबसे पहले इसका हम रेट देखते हैं कि आपको कितना मिलेगा। सबसे पहले इस चीज को भी आप लोगों को देखना होगा, क्योंकि पैसे के लिए ही हम काम कर रहे हैं। देखिए फ्रॉम इंग्लिश टू स्पेनिश अगर आप करते हैं तो 0.06 पर वर्ड, ये समझ रहे हैं, 0.06 पर वर्ड। लेकिन हमको इंग्लिश टू हिंदी करना है मुझे, तो क्या करना होगा, यहां सेलेक्ट करेंगे इंग्लिश में, स्पेनिश पे लिखा हुआ है, यहां पे हम सेलेक्ट करेंगे, यहां से हिंदी को सेलेक्ट करके हम यहां पे डाल देंगे, तो हमारा यहां पे लैंग्वेज चेंज हो जाएगा। यहां पे आप देख रहे हैं, तो हम हिंदी को यहां पे पूरा आ जाएगा, ऊपर देख रहे हैं आप, तो यहाँ पे आप हिंदी दिखाई दे रहा है, हमको हिंदी को सेलेक्ट करना होगा, तो मैं हिंदी करूंगा। अगर हम इंग्लिश टू हिंदी ट्रांसलेट करते हैं तो हमको 0.03 पर वर्ड के हिसाब से मिलेगा। एक वर्ड अगर आप ट्रांसलेट करते हैं उसके लिए हमको 0.03 डॉलर मिलेगा। समझ रहे हैं आप, होता कितना है ये आप कैलकुलेट कीजिए, आ, तो आ, इतना हमको मिलेगा। तो देखिए यहाँ पे होता है 0.03 डॉलर, मतलब टू रुपीज फोर्टी फोर पैसा आप लोगों को मिलेगा प्रत्येक वर्ड के लिए। टू रुपीज फोर्टी फोर पैसा आप लोगों को प्रत्येक वर्ड का यहाँ पे मिलने वाला है। अब हमको यहाँ पे किस तरीके से हम आ, काम करेंगे इस चीज को हम सब बताते हैं आप लोगों को। नीचे स्क्रॉल करते हुए नीचे चले आना है, सबसे नीचे चले आना है। यहाँ पे आप लोगों को एक ऑप्शन दिखेगा, उस ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक करना होगा। नीचे आएंगे, बिकम आ ट्रांसलेटर, आप देख रहे हैं इस चीज को, बिकम आ ट्रांसलेटर, इस पे हम क्लिक करेंगे।
ध्यान से समझिएगा, यहाँ पे जैसे हम आ, करेंगे आपको इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। अब यहाँ पे आएंगे तो हमको बिकम अ ट्रांसलेटर फिर आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। यहाँ पे हम फिर से क्लिक करेंगे बिकम अ ट्रांसलेटर पे। जैसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे हम इस तरह के इंटरफेस पे आ जाएंगे। क्रिएट एन अकाउंट, आपको अब यहाँ पे इसका अकाउंट बनाना होगा, इस वेबसाइट का अकाउंट बनाना होगा। उसके लिए आपको ट्रांसलेटर में ही रहने देना है। ईमेल एड्रेस डालेंगे, पासवर्ड डालेंगे। पासवर्ड डालने के बाद इस बॉक्स पे टिक करके क्रिएट अ न्यू अकाउंट पे क्लिक कर देंगे। नहीं तो आप sign up with Google, Google से साइन अप कर सकते हैं, फेसबुक से भी आप साइन अप कर सकते हैं। जैसे आप साइन अप करेंगे आप इस आ, वेबसाइट के अंदर चले जाएंगे और अपना काम स्टार्ट करेंगे। तो अब हम यहाँ पे सबसे पहले फॉर्म को फिलअप करते हैं। तो जैसे हम रजिस्टर करेंगे हमको यहाँ पे पूरी इन्फॉर्मेशन को फिलअप करना है। लास्ट नेम आपको लिखना होगा, फर्स्ट नेम लिखना होगा, एड्रेस यहाँ पे मेंशन कर देंगे, line one, line two, town, city, आपका स्टेट जो है, आपका पोस्टल कोड, आपका कंट्री, टाइम जोन, ये सब कुछ सेलेक्ट करेंगे। और यहाँ पे नीचे tax declaration, do you live in the US बोलेंगे तो नो पे हम सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद हमको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना होगा। तो आइए हम इसको फिलअप करते हैं। तो उसके बाद आपको अब यहाँ पे पूछा जाएगा what experience do you have, आपके पास कौन सा एक्सपीरियंस है। तो I am a new translator पे हम सेलेक्ट कर देंगे। प्रिफर्ड ट्रांसलेशन टॉपिक्स आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। यहाँ पे कोई भी एनिमल के ऊपर आप ट्रांसलेशन करना चाहते हैं इसको ओके कर देंगे। फील्ड ऑफ स्टडी, आपका फील्ड ऑफ स्टडी क्या है, आर्ट्स है तो आर्ट्स पे हम सेलेक्ट करेंगे और ओके कर देंगे। इतना करने के बाद कंटिन्यू पे हम क्लिक कर देंगे। देखिए ध्यान से समझिएगा, मैं एक जेन्युइन सा वेबसाइट आप लोगों के लिए बता रहा हूं। अब आपको यहाँ पे चले आना है टेस्ट के ऊपर। तो टेस्ट अब आपको यहाँ पे स्टार्ट होगा। तो सबसे पहले आपको सेलेक्ट करना होगा कौन सा लैंग्वेज से कौन सा लैंग्वेज पे आप काम करना चाहेंगे। तो यहाँ पे हमको सेलेक्ट करेंगे कौन सा language, select the language from which you want to translate. ठीक है, आपको किस लैंग्वेज में आप ट्रांसलेट करना चाहते हैं, the select then select the language you want to translate into. तो सबसे पहले हमको इंग्लिश को सेलेक्ट करना होगा, हम इंग्लिश से करेंगे। यहाँ पे इंग्लिश दिखाई दे रहा है, इंग्लिश पे करेंगे। तो अब हमको सेलेक्ट कीजिए कौन सा लैंग्वेज पे ट्रांसलेट करना चाहेंगे। तो हम हिंदी में करना चाहेंगे, इंग्लिश टू हिंदी। तो हमको यहाँ पे हिंदी दिखाई देगा, हिंदी पे हम सेलेक्ट करेंगे। अब इसके बाद हम आपको यहाँ पे देखिए शो टेस्ट दिखाई दे रहा है, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो टेस्ट शो होगा। अब आपको यहाँ पे थोड़ा देर वेट करना होगा, इंग्लिश टू टेस्ट। अब आपको यहाँ पे देखना होगा, आपने सेलेक्ट कर लिया है। अब आपको यहाँ पे स्टार्ट का बटन दिखाई दे रहा है, आप देख रहे हैं ये स्टार्ट का बटन आप लोगों को दिखाई दे रहा है। इस स्टार्ट के बटन पे क्लिक करेंगे और टेस्ट को हम देंगे, स्टार्ट पे क्लिक करेंगे। जैसे हम स्टार्ट पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे एक टेस्ट होगा। द पांच क्वेश्चंस आप लोगों को दिए जाएंगे, इन पांच क्वेश्चंस का आपको आंसर देना होगा। I agree पे क्लिक करेंगे और कंफर्म के बटन पे हम क्लिक कर देंगे। क्वेश्चन वन ऑफ फाइव। अब देखिए यहाँ पे देखिए पूरा दे दिया गया है, क्वेश्चन दे दिया गया है। यहाँ पे आपको एक दो तीन चार पाँच पांच ऑप्शन भी दे दिए गए हैं। इन पांच ऑप्शन में से आपको कोई एक ऑप्शन को सेलेक्ट करना होगा, लेकिन सही ऑप्शन को सेलेक्ट करना होगा।
आप अगर यहाँ पे गलत देते हैं तो आप रिजेक्ट हो जाओगे, इसलिए सही आंसर आप लोगों को देना होगा। ये पांच क्वेश्चन आप लोगों को पूछा जाएगा। जैसे हम ट्राई कर लेते हैं, एक क्वेश्चन दे देते हैं, इस पर हम सेलेक्ट कर दिए, कंफर्म पे क्लिक कर दिए तो सबमिट आंसर पे दे दिया जाएगा। तो सबमिट आंसर पे हम क्लिक करेंगे, फिर दूसरा क्वेश्चन आ जाएगा। देखिए नंबर टू क्वेश्चन आ गया, तो हमको इसी पे सेलेक्ट करेंगे, फिर कंफर्म पे क्लिक करेंगे, submit answer, your answer is final बोल के भी पूछा जाएगा, तो सबमिट आंसर पे हम क्लिक करेंगे। तो फिर से हमको तीस थर्ड नंबर आ चुका है। अगर हम फेल हो जाते हैं तो भी आप लोगों को बता देगा। देखिए कंफर्म पे क्लिक करेंगे, सबमिट आंसर पे क्लिक करेंगे, हम रैंडमली सेलेक्ट कर रहे हैं। देखिए फोर पे भी हम फोर को सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद कंफर्म पे क्लिक करेंगे, सबमिट आंसर पे क्लिक कर देंगे। फिर लास्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने आ चुका है, इसके लिए भी हम इसको सेलेक्ट करेंगे, कंफर्म पे क्लिक करेंगे, सबमिट आंसर पे हम क्लिक कर देंगे। आ, तो देखिए टेस्ट रिजल्ट फेल्ड। अब देखिए you may retake the test after 72 hours, you have two attempts remaining, यानी कि आप तीन ही बार यहाँ पे अटेम्प्ट कर सकते हैं। ध्यान रहे एक ईमेल आईडी से आप तीन ही बार यहाँ पे अटेम्प्ट कर सकते हैं, ये चीज समझिएगा। फिर आपको दूसरा ईमेल आईडी पे ट्राई करना होगा। तो जैसे आप यहाँ पे फॉर्म को फिलअप करके ये टेस्ट को भी आप पास कर देंगे, आपको डेफिनेटली यहाँ पे वर्क मिलेगा, तुरंत मिलेगा। 24 घंटे के अंदर आपको यहाँ पे ट्रांसलेशन का जॉब मिलेगा। तो ये अच्छा सा वेबसाइट आप लोगों के लिए लेके आया हूं। अभी के अभी जाइए, साइन अप कीजिए, अपना टेस्ट दीजिए और अपना वर्क स्टार्ट कीजिए। आप यहां से डेफिनेटली पैसे को अर्न करेंगे। अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया तो लाइक कर दीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.